Hello everyone, welcome to my channel आज के वीडियो में हम जानेंगे कामुक नाम का मतलब अधिकतर मात अपिता अपने बच्चे को कामुक नाम देना चाहते हैं लेकिन इससे पहले वो इसका मतलब जानने का प्रियास नहीं करते हैं कामुक नाम का मतलब उत्साही के होता है कामुख नाम रखने से आपका बच्चा भी इस नाम के मतलब की तरह विभार करने लगता है अगर आप अपने बच्चे को कामुख नाम देते हैं तो जीवन भर के लिए उसका संबन इस नाम के मतलब यानि उत्साही के से हो जाएगा नाम का मतलब उत्साही के होने की वज़ा से कामुक नाम के लोगों को समाज में भी बहुत पसंद किया जाता है कुछ समाजिक औधारनाव के अनुसार कामुक नाम का अर्थ व्यक्ति के सुभाव से जुड़ा होता है यानि की कामुख नाम का अर्थ उत्साही के है तो आपके सुभाव में भी इसकी जलक दिखेगी कामुख नाम की रासी मिथुन होती है मिथुन रासी का स्वामी ग्रह बूध होता है मिथुन रासी के अराधि देव कुबेर होते हैं कामुख नाम के लड़के स्वास समंदित बीमारियों, फ्लू और वाइरस संक्रमन आदी से परिसान हो सकते हैं मिथुनरासी के कामुख नाम के लड़के को अच्छी नीद आती है कामुक नाम के लड़कों में त्वचा समंदित रोगों से पीडित होने का खत्रा रहता है मितुनरासी के कामुक नाम के लड़के सरीर के उपरी हिस्से की पसलियों और तंत्र का तंत्र से जुड़ी समस्याओं से ग्रस्त रहते हैं कामुक नाम के लड़के अकलमंद होते हैं कामुक नाम का सुबंग कामुक नाम का सुवामी ग्रभ बुद एवं सुबंग पांच है कामुक नाम के लोग अच्छी किस्मत वाले होते हैं और इनमें बौधिक छमता बहुत अच्छी होती है कामुक नाम वाले व्यक्ति नीजी स्वतंतरता पसंद करते हैं इन लोगों को वादा करना अच्छा नहीं लगता कामुक नाम के लोग मेहनत करके काम को असान बना लेते हैं और ये एक अच्छे विजनेस्मेन बन सकते हैं कामुक नाम के लोगों का भागे बहुत तेज होता है इन्हें अपने जीवन में रुमांच बहुत पसंद होता है कामुक नाम वाले लोग हमेशा जल्दबाजी में रहते हैं इसलिए ये फैसले भी जल्दबाजी में लेते हैं कामुख नाम के व्यक्ति का व्यक्तित्व कामुख नाम के व्यक्तियों की रासी मिथुन होती है मिथुन रासी वालों को लोगों से मिलना चुलना पसंद होता है ये हमेशा ऐसा काम चुनते हैं जो इन्हें व्यस्त रखे और नए नए लोगों से मिलने का मौका दे कामुख नाम के लोग हमेशा ऐसे कारियों को चुनते हैं जिन में रोज नई नई चुनावतियां आती है इन्हें बार बार एक ही काम करते रहना पसंद नहीं होता है कामुख नाम वाले वेक्ति अपने करियर में लेखक, पत्रकार, एक्टर, सीक्षक या सेल्समेन बनना पसंद करते हैं जिनकी राज से मिथुन होती है अक्सर उन्हें अब इस वसनिये समझा जाता है और इसी के साथ आज के वीडियो में बस इतना ही तैंक you so much for watching my videos